नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो देखिए, आज का हमारा टॉपिक क्या है? Fossils. यानी कि इस वीडियो में हम लोग किसके बारे में समझने वाले हैं? तो Fossils के बारे में समझने वाले हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बताऊँगी कि Fossils क्या होते हैं, ये कैसे फॉर्म होते हैं और किस टाइप के रॉक में पाए जाते हैं। ठीक, इसको हिंदी में क्या कहा जाता है? तो जीवाश्म कहा जाता है। अब ये Fossils क्या होते हैं, चलिए हम समझते हैं। तो यहाँ पर ना आपके सामने एक पिक्चर होगा जिसमें आप देख पा रहे होंगे, क्या देख पा रहे हो आप? एक मछली देख पा रहे होंगे, फिश, है ना। अब ये फिश जिंदा है क्या? ना ना, मरी हुई है। ये तो बस फिश का क्या है बच्चों, शेप है। और किसमें है? देखो ये क्या है, ये किसके ऊपर शेप इसका बना हुआ है? तो पत्थर के ऊपर बना हुआ है। यानी ये जो यहाँ पे चित्र मैंने लगाया है ना, ये क्या है? तो ये आपका फॉसिल ही है, यानी कि जीवाश्म है। यानी कहने का मतलब क्या है कि Fossils क्या होते हैं, एकदम सिंपल से भाषा में समझो। जब रॉक्स के अंदर हमें अलग अलग प्रकार के एनिमल्स की आकृतियां यानी कि उनके शेप्स देखने के लिए मिलते हैं तो उन्हीं को क्या कहा जाता है? Fossils कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पर तो फिश है, अभी इसके अलावा और भी जानवर हो सकते थे, जैसे कि डायनासोर हो सकते थे। फिर जो भी जंगल में रहने वाले जीव होते हैं, राइट, जब वो पत्थरों के ऊपर उनकी आकृतियां हमको दिखाई देती हैं तो वो सभी को हम लोग क्या क्या कहते हैं? तो Fossils कहते हैं। ठीक, अब ये फॉर्म कैसे होते हैं, सवाल ये उठता है। तो आ जाओ आप लोगों को बताती हूँ कि ये कैसे फॉर्म होते हैं। स्टूडेंट्स आ जाइए, हम इसके पीछे का कारण समझते हैं कि ये बना कैसे। क्योंकि देखो, अगर मैं मछली की बात करूँ, ये तो पानी में रहती है, पानी में रहेगी, समुद्र में रहेगी, ओशियन वगैरह में रहेगी, फिर ये पत्थर में कैसे आया? आपके मन में ये क्वेश्चन आना चाहिए। तो चलो आ जाओ आप लोगों को बताती हूँ कि ये पत्थर में कैसे आया, एकदम पूरा अच्छे से डायग्राम बना करके बताऊंगी। जैसे अब समझिएगा, जैसे आप सभी लोग जानते हैं कि तीन टाइप्स के रॉक्स होते हैं। कितने? तीन। पहला इग्नियस रॉक होता है, दूसरा सेडिमेंट्री, तीसरा क्या होता है? Metamorphic rock. तो ये जो Fossils है ना, वो जनरली किसमें पाए जाते हैं? तो सेडिमेंट्री टाइप के रॉक्स में ही पाए जाते हैं। ओके, तो चलो हम यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक्स का फॉर्मेशन ही समझेंगे और फिर समझते हैं कि कैसे वो रॉक के अंदर ये एनिमल्स वगैरह आते हैं। चलो जी, सब लोग रेडी हो? तो पहले यहाँ पर ना हम एक पत्थर ले लेते हैं, पत्थर इग्नियस रॉक लेंगे। क्या लेंगे? इग्नियस रॉक। मान लीजिए ये क्या है, ये एक रॉक है। ठीक, अब आप सभी लोग जानते हो होता क्या है कि जो हमारा टेम्परेचर है हमारे अर्थ का, उसमें क्या होता है, उसमें चेंजेस होते रहते हैं, कभी हाई हो जाता है, कभी लो हो जाता है। तो टेम्परेचर में डिफरेंसेस के कारण ये जो इग्नियस रॉक्स होते हैं ना, इनमें ना क्रैक्स आ जाते हैं। इस प्रकार से क्या होते हैं स्टूडेंट्स, क्रैक्स आ जाते हैं। और क्रैक आने के बाद ये टूट जाते हैं। कैसे टूटते हैं? दो टुकड़ों में टूट जाते हैं। ये कैसे टूटेगा? ऐसे करके टूटेगा ना, अलग अलग टुकड़ों में। ये काफ़ी मैंने छोटा बना दिया इसको, तो थोड़ा और बड़ा बनाना चाहिए था। एक हिस्सा इधर आ गया, फिर क्या होगा, एक हिस्सा इधर आ गया। ठीक, तो ये टूट गया। क्या टूटा? पत्थर टूटा। अभी क्या होगा, मान लीजिए टेम्परेचर में, मतलब जो सराउंडिंग है, वातावरण है, वो चेंजेस उसमें होते रह रहे हैं। तो सपोज करो बारिश आ गई, कहीं से इसके अंदर पानी आ गया, तो पानी आने के बाद क्या होगा, ये जो है ये पत्थर, इसके अंदर जो भी सॉल्यूबल सॉल्यूबल मिनरल्स है, यानी जो घुलने वाले, पानी में घुलने वाले मिनरल्स है, वो सभी इसके अंदर घुल जाएंगे और क्या होगा, ये और भी छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाएगा। कैसे टूटेगा, ऐसे टूटेगा, ये एक टुकड़ा, ये एक टुकड़ा, कहीं पे छोटा कहीं पे बड़ा, है ना, छोटे छोटे ये सेडिमेंट्स यहाँ पे बन जाएंगे। सेडिमेंट्स मतलब एकदम छोटे छोटे पार्टिकल्स यहाँ पर बन जाएंगे ये पत्थर के, ठीक। तो यहाँ पर ये पत्थर पूरा इकट्ठा हो चुका है, आप देख सकते हो। ये क्या है भाई, ये पत्थर है जी, पत्थर, ठीक। छोटे छोटे ये टुकड़ों में टूट चुका है। अब होगा क्या, देखो आप लोग को बताती हूँ, ये क्या है, हमारा लैंड है, ये हमारा लैंड है। अब लैंड में होता क्या है, जैसे जो ज़मीन है वो कहीं पे ऊंची होती है, कहीं पे नीची होती है, राइट। तो यहाँ पे ऊंची है और फिर इसके ये ज़मीन क्या है बच्चों, इस प्रकार से नीची है। अभी होगा क्या, देखो ये जो पत्थर है ना वो कहाँ से कहाँ जाएंगे, वो ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे, ना कि नीचे से ऊपर की तरफ जाएंगे। ऐसे ही होता है, नदियाँ भी कैसे बहती हैं, तो ऊपर से नीचे की तरफ ही बहती हैं, ठीक है। अभी होगा क्या, सुनो एकदम ध्यान से सुनते रहना, हाँ ये आपको समझ में आ गया तो समझो सब कुछ समझ गए Fossils को लेकर के, ठीक है। अब देखो होगा क्या, जैसे लैंड के ऊपर दूसरे जानवर वगैरह भी रहते हैं, रहते हैं कि नहीं, सारे एनिमल्स कहाँ पे रहते हैं, वैसे पानी में भी रहते हैं, लेकिन कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जो लैंड पे भी रहते हैं। तो मान लीजिए एक कोई एनिमल है जो यहाँ पर ना मर चुका है और उसकी डेड बॉडी इधर पड़ी हुई। देखो अगर लैंड के ऊपर एनिमल्स रह रहे हैं तो इसी पर मरेंगे भी, है ना। तो जंगल में कोई मान लीजिए कोई एनिमल रहता था और उसकी मृत्यु हो गई है, और मृत्यु होने के बाद वो ऐसे ही ज़मीन पर पड़ा हुआ है। मान लो ये हमारा क्या है बच्चों, ये ना एनिमल है जो ऐसे ही ज़मीन पे पड़ा हुआ है, आप ऐसे कंसिडर कर लेना, ठीक। ये मर चुका है और मर करके यहाँ पर पड़ा हुआ है। अभी हुआ क्या, देखो यहाँ से नदी आ रही है, नदी बहती हुई यहाँ से, ये पहाड़ों से निकल करके ये जो हमारी नदी है वो बहते हुई बहती हुई आ रही है, और इसका रास्ता, इसके रास्ते में देखो ऐसे करके आ रही है, ठीक। तो जब ये नदी बहती हुई आएगी तो इसके रास्ते में जो पड़ने वाले ये जो सेडिमेंट्स मैंने यहाँ पर बनाए हुए हैं, ये जो छोटे-छोटे पत्थर बनाए हुए हैं, ये क्या होंगे, ये सब भी इसके साथ जाएंगे, क्योंकि ये पहाड़ों से निकल कर के आ रही है तो इसका जो बहाव है वो उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ होगी, और तेज़ होने की वजह से ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स है वो सब भी इसके साथ यहाँ पे बह आएंगे, है ना। और इसके साथ साथ ये जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो जानवर मरा हुआ, ये भी यहाँ पर आकर के जमा हो जाएगा। जमा होगा कि नहीं, तो देखो ये सारे सेडिमेंट्स जो हैं वो यहाँ पर आए नीचे और आ करके इन्होंने एक लेयर फॉर्म कर दिया, इस प्रकार से ये लेयर बन गया। और ये जो जीव आप देख रहे थे ना, ये एनिमल की डेड बॉडी मान लीजिए वो भी यहाँ पर आ चुकी है और आकर के इधर वो मर चुका है, ये एनिमल है, ठीक। तो ये तो पहला लेयर फॉर्म हुआ। इसी प्रकार से और भी लेयर्स बन सकते हैं, यानी और भी लेयर्स बनेंगे। जैसे अभी फिर से देखो नदी तो बहती ही रहेगी, बहती ही रहेगी, तो जो भी यहाँ पे सेडिमेंट्स इकट्ठा होते रहेंगे इधर नीचे, वो सब क्या होंगे, बार बार बह करके इधर जाएंगे। तो मान लीजिए ये पहला लेयर था, फिर ये इसके ऊपर एक और लेयर आ जाएगा, राइट, ये एक और लेयर आ जाएगा, फिर से एक और लेयर बनेगा, सुनो सुनो एकदम ध्यान से, फिर से एक और लेयर बने, बनेगा पत्थरों का, है ना, जो सेडिमेंट्स हैं उनका लेयर बाय लेयर क्या होगा, बनते रहेगा। देखो अभी मैं और थोड़ा लेयर बना देती हूँ जिससे आपको समझ में आए। ये और लेयर बन गया, चलो एक और लेयर बनाते हैं। ये सब लेयर किसका बन रहा है, तो ये जो छोटे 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 सेडिमेंट्स थे ना उनका ही बन रहा है लेयर। आ जाइए, ये भी एक, अरे मैं कलर चेंज करने वाली थी ना, रुको, हम्म, ये कलर लेते, ठीक। तो ये एक और लेयर बन गया। इस प्रकार से जब कई लेयर्स बन जाते हैं तो होता क्या है, देखो ये जो ऊपर वाला है ना, ऊपर वाला लेयर, ये क्या करेगा, जैसे देखिए लेयर का मतलब आप समझते हैं, यानी नीचे फिर उसके ऊपर फिर उसके ऊपर फिर, फिर उसके ऊपर, ठीक है, इस प्रकार से। तो देखो अगर मान लीजिए मैंने नीचे कोई चीज़ रखी है, ठीक, और उसके ऊपर से मैंने और, और एक और बुक रख दी, फिर एक और बुक रख दी, तो क्या होगा, जो नीचे वाला हिस्सा है वो पूरा क्या होगा, दब जाएगा, है ना, ऐसा ही तो होगा। तो वैसे ही यहाँ पर भी होता है, देखो जब इसके लेयर बाय लेयर ये चढ़ते गए तो ये जो ऊपर वाला ऊपर वाला है ना, ये इसके ऊपर क्या करेगा बच्चों, ऊपर वाला लेयर इसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करेगा, और प्रेशर क्रिएट करने की वजह से ये सब आपस में क्या हो जाएंगे, इस प्रकार से देखो इनका कॉन्ट्रेक्शन हो जाएगा, ऐसे करके ये दब जाएंगे। ये नहीं हो पा रहा, मुझे लगा हो जाएगा, चलो ठीक है, आप समझने की कोशिश करो। ये सब क्या होंगे, पूरा ऐसे करके दब जाएंगे, और दबने की वजह से क्या होगा, सब आपस में आकर के पास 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 चिपक जाएंगे, और इस तरीके से यहाँ पर क्या फॉर्म हो जाएगा बच्चों, रॉक फॉर्म हो जाएगा, यानी कि पत्थर फॉर्म हो जाएगा, ठीक। तो देखो अभी ध्यान से देखना, जब ये जब इनके ऊपर प्रेशर क्रिएट हो रहा था और जब पास पास आ रहे थे तो ये पत्थर के जो पार्टिकल्स थे, ये छोटे छोटे जो सेडिमेंट्स थे, वो सब पास में आएंगे। इसके अलावा ये जो मरा हुआ जानवर है ये भी तो आएगा ना उसके ऊपर, और जब बहुत ज़्यादा प्रेशर प्रेशर क्रिएट होगा तो इसकी जो छाप है ना वो पत्थर में छूट जाएगी, यानी वो भी तो पत्थर के नीचे दबे, दबेगा दबेगा ना। और कोई चीज़ दबाने की वजह से आप देखिएगा, मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ, जैसे आपके पास कोई भी पेन वगैरह हो, जैसे मेरे पास ये मार्कर है, आप मिट्टी लेना, ठीक है, क्या करोगे, मिट्टी लीजिएगा और उसके ऊपर ये मार्कर रखना और उसके ऊपर से ना आप कोई चीज़ रख करके उसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करना, फिर जब आप हटाओगे तो देखिएगा ये उसके अंदर उग चुका होगा। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी है, जब इसके ऊपर प्रेशर क्रिएट हो रहा है तो ये जो यहाँ पे जानवर है ना वो भी तो उसी में दब रहा है, ओके। तो ये दबने की वजह से ये पत्थर में उसकी आकृति बन जाएगी, उसका शेप बन जाएगा, राइट। और यही शेप तो क्या है बच्चों, यही तो है हमारा Fossils, इसी को तो Fossils कहा जाता है। Fossils और कुछ नहीं बल्कि वही है जो जानवर वगैरह होते हैं उनका शेप पत्थरों के अंदर, ठीक है। और यहाँ पर जो रॉक फॉर्म होगा वो किस टाइप का रॉक फॉर्म होगा जानते हो, सेडिमेंट्री रॉक फॉर्म होगा। सेडिमेंट्री रॉक ऐसे ही फॉर्म होते हैं और उसमें हमें Fossils देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे मैंने कौन सा रॉक लिया था, तो इग्नियस रॉक लिया था। तीन टाइप के रॉक्स होते हैं, इग्नियस, सेडिमेंट्री और तीसरा होता है मेटामॉर्फिक। तो ये जो मैंने आपको रॉक का टाइप बताया ये कैसा है, सेडिमेंट्री है, ठीक। तो कैसे फॉर्म होते हैं समझ में आ गया, Fossils क्या होते हैं ये भी आप समझ गए। और क्या मुझे बताना था, और ज़्यादा कुछ बताना नहीं था, बस यही हमारा टॉपिक था। इसको हम लोग हिंदी में जीवाश्म बोलते हैं। I hope so आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलो जी अब थोड़ा हम लोग टेक्स्ट बुक की लैंग्वेज देख लेते हैं कि इसमें क्या बोला गया है। ये तो आप समझ चुके हो, है ना, अपने शब्दों में हमने समझ लिया है। आ जाइए अब इसको देख लेते हैं। देखो वही देखो Fossils के बारे में बताया गया है कि होता क्या है कि जो डेड एनिमल्स होते हैं, डेड एनिमल्स या फिर प्लांट्स, देखो अभी एनिमल्स भी हो सकती है, इसकी जगह पे प्लांट्स भी हो सकता है। जैसे आज मैं आप लोगों को इधर दिखाती हूँ बच्चों, यहाँ पर देखो, जैसे इधर ये एनिमल पड़ा हुआ था, लैंड के ऊपर ट्रीज वगैरह भी तो होते हैं, जैसे कोई पौधे हैं, कोई ट्रीज है, मान लीजिए यहाँ पर जो ट्री है वो भी टूट करके गिर चुका है, मान लीजिए यहाँ पे ट्री है और ये क्या हुआ, ये टूट टूट करके गिर, यहाँ पे गिरा हुआ है, ठीक। तो जब ये नदी के रास्ते में आएगा तो नदी इसको भी तो बहा करके लेकर के जाएगी ना अपने साथ। तो मान लीजिए यहाँ पर ये पेड़ आ, पेड़ आ गया और फिर ये पेड़ भी इसके अंदर दब जाएगा, जब इसके ऊपर प्रेशर क्रिएट होगा तो वो भी दब जाएगा। तो हमें पेड़ों के भी आकृतियाँ वहाँ पे देखने के लिए मिल सकती हैं। ओके, चलो तो देखो इधर Fossils क्या होते हैं, आ जाओ, हम इधर पढ़ रहे थे ना, हम्म, ये अपने आप ही आगे पीछे हो रहा है। देखिए यहाँ पर Fossils के बारे में बताया गया है, क्या बोला गया है कि जो डेड एनिमल्स होते हैं उनका मतलब मरने के बाद उनका जो बचा हुआ पार्ट रहता है वो, या फिर प्लांट्स का, जब उनके ऊपर क्या पड़ता है, हैवी प्रेशर पड़ता है, तो इसका रिजल्ट क्या होता है कि उनके जो मार्क है ना वो पत्थरों में उग जाते हैं और वही क्या होते हैं बच्चों, Fossils होते हैं, राइट। और Fossils की स्टडी करने से क्या पता चलता है, वो हमें इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता है about the life in that period, यानी कि वो पीरियड में लाइफ कैसे हुआ करता था, लोग कैसे जीते थे, यह सारी इन्फॉर्मेशन हमें Fossils की मदद से मिल सकती है। ओके बच्चों, तो यहाँ पर बस हमें यही जानना था कि जीवाश्म क्या होते हैं, मैंने आप लोग को बता दिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर सही में समझ में आया है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि हाँ हाँ हमको समझ आया, और लाइक भी कर सकते हैं इस वीडियो को, ठीक है। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, ध्यान रखिएगा अपना, और कोई टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ओके चलो, गुड बाय एवरीवन।